जय श्री राम साथियों, मेरा नाम चंचल मलिक है। हम यमुना एक्सप्रेस से जुड़ी खबर लेके आते हैं अपने वीडियो के माध्यम से। साथियों, रेगुलर आप तक हर तरह का डेवलपमेंट, हर तरह की जानकारी पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं कि आज के समय में Yamuna अथॉरिटी सेक्टर 18 और सेक्टर 20 में किस तरह से डेवलपमेंट चल रहा है, किस तरह से अलॉटीज अपने प्लॉट के ऊपर कंस्ट्रक्शन वर्क करवा रहे हैं। काफी सारी साथियों कॉल आ रही थी हमारे पास कि सर आप इतने सारे रिव्यू करवा रहे हैं, हर पॉकेट्स में जा रहे हैं। तो सेक्टर 20 की एक ऐसी पॉकेट और है जो काफी लंबे समय से सुनसान पड़ी हुई है, कोई डेवलपमेंट अथॉरिटी से नहीं हुआ। 2009 में हमने यहाँ प्लॉट लिया था। अभी क्या सिचुएशन है इस पॉकेट की और इस पॉकेट के अंदर किस तरह से डेवलपमेंट ग्राउंड पे चल रहा है, तो साथियों आज हम आपको उसी पॉकेट के अंदर लेके आए हैं। Yamuna अथॉरिटी की सेक्टर 20 के अंदर पॉकेट है L pocket, L for London. Pocket में आप देख रहे हैं प्लॉट नंबर 6792667 की सीरीज में हम खड़े हैं। वहीं अगर हमारे लेफ्ट साइड में देखें तो यहाँ पे भी लगा हुआ है सेक्टर 20 पॉकेट एल और प्लॉट नंबर यहाँ पे भी लिखे हुए हैं। साथियों मार्केशन की अगर हम बात करें तो देखिए आपको एक बार जूम करके दिखाएंगे पूरा, आप समझ पाएंगे कि मार्केशन भी लगाई हुई है, आप मार्केशन को देख पा रहे होंगे। नाली सीवर के काम हो रखे हैं जैसा आप ये सामने देख रहे हैं। साथियों अब बात निकल के आती है कि पॉकेट्स 2009 में अलॉटीज को यहाँ पे अलॉट हुई थी, काफी लंबा समय निकल गया, क्या सभी लोगों को प्लॉट मिले या नहीं मिले, और काफी सारी कॉल उन लोगों के पास ऐसी भी गई जिसके अंदर कहा गया कि अपनी पॉकेट्स का आप प्लॉट सेल कर दीजिए, ये पॉकेट शिफ्ट होगी। तो साथियों हम आपको ये बताना चाहते हैं कि कोई भी पॉकेट Yamuna अथॉरिटी सेक्टर के अंदर शिफ्ट नहीं हो रही है। जो पॉकेट जहां स्थित थी, चाहे वो सेक्टर 18, सेक्टर 20, वो पॉकेट्स अब वहीं ही लगेगी, क्योंकि जैसा आप जानते हैं अथॉरिटी के जो CEO हैं डॉक्टर अरुणवीर सिंह जी, उन्होंने क्लियर कर दिया है कि जल्द से जल्द 6 मंथ के अंदर हर पॉकेट्स के अंदर प्लॉट आपको मौके पे मिला हुआ मिलेगा। जल्द चेकलिस्ट जारी हो जाएंगी, वहीं आप अपने प्लॉट की रजिस्ट्री करवा पाएंगे और उसके बाद आप यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्क भी करवा सकते हैं। साथियों कवर करेंगे पूरी एल पॉकेट को, पीछे तक लेके जाएंगे आछेपुर विलेज तक, साथ में लगता हुआ पारसोल विलेज, और उसके साथ अगर हम बात करें पॉकेट की चारों रोड की, तो आपको इस पॉकेट के साथ 24 मीटर के दो रोड देखने को मिलते हैं जो अपने साथ डिवाइड करता है के पॉकेट को। के पॉकेट के साथ ये लगी हुई पॉकेट है एन पॉकेट के साथ, और उसके साथ आपको देखने को मिलेगा पीछे से 60 मीटर का वाइल्ड रोड आछेपुर गांव के पीछे से। वहीं इसके साथ आपको एक साइड देखने को मिलता है 24 मीटर प्लस 45 मीटर का वाइल्ड रोड जो कि पारसोल गांव की तरफ से लगा हुआ है, साथ में लगे हुए किसान कोटे के प्लॉट्स। तो साथियों पूरी कवर करेंगे, क्योंकि देखिए आपका इतना सहयोग मिलता है, आप हमारी वीडियो को पसंद करते हैं, रेगुलर देखने की देखने की कोशिश करते हैं, तो हम भी चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको रिव्यू हर पॉकेट्स का दिला पाए। और साथियों अगर वहीं आपका भी किसी और पॉकेट्स में भी प्लॉट है और आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, चाहे मैसेज या फोन करके भी आप जानकारी ले सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपके प्लॉट तक भी जाएं, आपकी पॉकेट्स तक भी जाएं और आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपके प्लॉट के बारे में जानकारी देते रहें। तो साथियों बने रहिए वीडियो में।
तो हम कवर करेंगे, आपका 641 नंबर है, कॉर्नर प्लॉट है, एल पॉकेट का सबसे स्टार्टिंग प्लॉट है, 24 मीटर रोड के साथ लगा हुआ प्लॉट है। आगे की तरफ आप देख रहे हैं कंस्ट्रक्शन के काफ़ी कार्य यहाँ पे चले हुए हैं। वहीं 24 मीटर का रोड जो एल और के पॉकेट को डिवाइड करता है। साथियों, ज़्यादा से ज़्यादा हम कवर करेंगे एल पॉकेट को और लेके चलेंगे आगे कि किस तरह से ये पॉकेट आज के समय में आपको देखने को मिलेगी। साथियों, लगी हुई पॉकेट है एन, जहां आप ये कंस्ट्रक्शन वर्क देख रहे हैं, बीच में 24 मीटर का डिवाइडिंग रोड और साथ में लगती हुई एल पॉकेट। 24 मीटर रोड पे हम आगे की तरफ चलते रहेंगे। देखिए यहाँ तक आपका 24 मीटर का रोड बना हुआ है, अभी कोई काम आगे की तरफ नहीं हुआ है, क्योंकि पीछे की तरफ आपको 60 मीटर का रोड अपने साथ इसको कनेक्ट करेगा। वहीं साथियों, अगर हम बात करें एल पॉकेट में तो आप देखेंगे स्ट्रीट पोल्स लगाए हुए हैं, खड़े कर दिए हैं। वहीं काफ़ी प्लॉट्स नीचे लगे हुए देखने को मिलेंगे। किसानों से उनकी ज़मीन खाली करवा ली गई है। जैसा हमने आपको स्टार्टिंग में बताया कि सभी प्लॉट जल्दी ही आपको ग्राउंड पर देखने को मिलेंगे। साथियों, ये विलेज है आपका आछेपुर विलेज, और इसके साथ आगे तक ये प्लॉट आपको लगे हुए देखने को मिलेंगे, क्योंकि काफ़ी लंबी सीमा है एल पॉकेट की। तो अभी पीछे तक हम दिखाएंगे आपको कि किस तरह से ये प्लॉट लगेंगे, क्योंकि आप देख पा रहे होंगे कि स्ट्रीट पोल्स लगा रखे हैं, बस ग्राउंड पर प्लॉट की मार्केशन होना बाकी रह गया है। वहीं नाली का काम और सीवर का काम अभी रुका हुआ है। तो कुछ इस तरह से आप देखेंगे अभी एल पॉकेट को आज के समय में, क्योंकि साथ ही देखिए काफ़ी कॉल आ रही थी हमारे पास कि एल पॉकेट का एक बार रिव्यू करवा दीजिए, हमारे प्लॉट हैं यहाँ पे और हम काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हैं। तो साथियों, ग्राउंड की स्थिति आज के समय में ये है जो आपको एक्चुअल में देखने को मिलेगी। हो सकता है कि आप अपने एल पॉकेट तक आए तो आपको समझ में नहीं आए, तो इसलिए हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आप हमारे वीडियो के माध्यम से समझ पाएँ कि एल पॉकेट कैसी दिख रही है। तो साथियों, हम पीछे की तरफ वापस चल रहे हैं क्योंकि यहीं तक ही ये प्लॉट्स लगाए हुए हैं और रोड का काम कुछ हुआ है और कुछ काम अभी पेंडिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। साथ ही सामने आप देख रहे हैं ये आपका 45 मीटर का रोड रहेगा आने वाले टाइम में। खा, खेती खाली करवा ली गई है किसानों से। और अगर हम बात करें रेट की, तो रेट आपको हर बार हम बताते हैं कि आज के समय में एल पॉकेट के अंदर रजिस्टर्ड और अनरजिस्टर्ड प्लॉट का रेट जो है दो करोड़ तीस लाख से लेकर ढाई करोड़ के बीच में आपको यहाँ प्लॉट देखने को मिल जाता है। साथ ही काफ़ी प्लॉट्स यहाँ पे अथॉरिटी ने लगाए हैं, काफ़ी प्लॉट्स की यहाँ रजिस्ट्री भी हो गई है और रजिस्ट्री होने के बाद अपने प्लॉटों के ऊपर कंस्ट्रक्शन वर्क भी चल रहा है। साथ ही कुछ इस तरह से आप देख पाएंगे पूरी एल पॉकेट आज के समय में, क्योंकि साथियों देखिए एल पॉकेट जो है काफ़ी प्राइम पॉकेट है। टू साइड आपको इसमें चौबीस चौबीस मीटर के रोड देखने को मिलते हैं, वहीं आपको एक साइड 45 और एक साइड आपको 60 मीटर का वाइल्ड रोड देखने को मिलता है। साथ में लगी हुई लैंड है कॉमर्शियल लैंड जो पीछे की तरफ लगी हुई थी, तो कॉमर्शियल भी अच्छा है कि
आपको एल पॉकेट के साथ कॉमर्शियल लैंड भी देखने को यहाँ पे मिल रही है, जो फ्यूचर में एक अच्छा बेनिफिट आपको यहाँ पे देगी। साथ ही ये आपका वो डिवाइडिंग रोड है जहाँ से आपका प्लॉट नंबर एक लगेगा एल पॉकेट का और सामने के पॉकेट 24 मीटर का ये डिवाइडिंग रोड है। अब हम आगे की तरफ चलेंगे क्योंकि साथियों जितने प्लॉट लगाए हुए हमने वो आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ तक अभी अथॉरिटी की तरफ से काम हुआ है, क्योंकि 2009 की अलॉटमेंट है और जब से अभी तक कोई भी ज़्यादा काम इस पॉकेट के ऊपर अथॉरिटी नहीं कर पाई थी। मगर जल्द उम्मीद लगाई जा रही है कि सभी प्लॉट्स यहाँ लगते हुए आपको देखने को मिलेंगे और ये वीडियो मदद करेगी आपको एल पॉकेट तक पहुँचने के अंदर।
तो साथियों, कवर करी पूरी एल पॉकेट, ज़्यादा से ज़्यादा आपको दिखाने की कोशिश करी और समझाने की भी कोशिश करी। साथियों, एल पॉकेट के अंदर सभी प्लॉट 300 स्क्वायर मीटर के जैसा आपको बताया था हमने। अगर रेट की बात करें तो इस पॉकेट के अंदर आपको रजिस्टर्ड और अनरजिस्टर्ड प्लॉट के दोनों ही रेट आपको दो करोड़ तीस लाख से लेके आपको ढाई करोड़ के अंदर रेट देखने को मिलेंगे, ऊपर नीचे हो सकता है। साथ ही वहीं अगर हम बात करें प्लॉट के कंस्ट्रक्शन की, तो आप देख रहे होंगे काफ़ी कंस्ट्रक्शन यहाँ चल रहा है, जैसा हमने आपको वीडियो में भी दिखाया था। साथियों, अगर आप कंस्ट्रक्शन के बारे में भी जानकारी लेना चाहते हैं एल पॉकेट के बारे में, तो मैंने आपको बताया कि Malik property and construction construction का काम भी यहाँ कर रही है। बेहतरीन वर्क हम आपको करके देते हैं यहाँ पे, पूरी टीम, पूरे इक्विपमेंट्स हमारे पास अवेलेबल हैं यहाँ पे। साथियों, आप हमारा कोई भी कंस्ट्रक्शन देख सकते हैं सेक्टर 18 या सेक्टर 20 में, और उम्मीद है कि आपको हमारे कंस्ट्रक्शन पसंद आएंगे। तो आज की जो वीडियो थी एल पॉकेट सेक्टर 20 के अंदर पूरे हमने दिखाने की आपको कोशिश करी। तो साथियों, आज की वीडियो को करेंगे ही समाप्त। जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो लेके। अगर कोई भी और जानकारी आप लेना चाहते हैं किसी भी पॉकेट के बारे में, तो दिए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, चाहे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं हमारे ऑफिस का विजिट करना, तो हमारा ऑफिस बिल्कुल Yamuna अथॉरिटी के पास है, Ansal Golf Link के अंदर, ऑफिस नंबर 35, nearest knowledge park metro station, Greater Noida. तो आप विजिट भी कर सकते हैं। तो साथियों, वीडियो को करेंगे समाप्त। जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो लेके। नमस्कार साथियों।